नमस्ते फ्रेंड्स, यदि आप भी प्लान कर रहे हैं स्मॉल स्केल पे कोई नया बिजनेस स्टार्ट करने का या अपने ऑलरेडी एग्जिस्टिंग बिजनेस को ग्रो करने का, तो आज का ये वीडियो खास आपके लिए है। जुड़े रहिए हमारे साथ। मैं हूं आपका दोस्त रोहित, स्वागत करता हूं आप सबका techie pandit में। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो। तो दोस्तों, अगर आपने प्लान कर लिया है कोई बिज़नेस स्टार्ट करने का, तो उसको दो तरीके हैं। एक तो आप वैसे ही बैठ जाइए without any documents, shop open कर लीजिए, काम कीजिए, पैसे भी कमाएंगे आप नो डाउट, लेकिन उसमें आप किसी चैनल के साथ जुड़, banking चैनल के साथ जुड़ नहीं पाएंगे। उसके लिए आपको प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन चाहिए होगी और कल को रेगुलेशंस वगैरह भी सख्त हो रहे हैं तो उसमें भी आपको शायद प्रॉब्लम आ सकती है। तो पहले आपको documents आपके ओके करने होंगे। तो सबसे पहले अगर आप कोई शॉप ओपन करना चाहते हैं, फॉर इंस्टेंस आप करियाना की ले लीजिए, तो आपको पहले अपनी शॉप को रजिस्ट्रेशन करानी चाहिए। आपकी स्टेट के लेबर कमिश्नर की वेबसाइट पे जाके आप उसको रजिस्टर करा सकते हैं और उसको रजिस्टर कराने का प्रोसेस बहुत ही सिंपल है। और इसमें अगर आपको कोई प्रॉब्लम है तो अगर मुझे ज़्यादा लोग नीचे कमेंट करेंगे तो मैं हो सकता है इस पर एक पर्टिकुलर वीडियो बना दूंगा। तो इसमें आपको रजिस्ट्रेशन करना है, अराउंड 200 टू 250 की फ़ीस लगती है, उस पर आप उसको रजिस्टर कर सकते हैं। उसको रजिस्ट्रेशन करने के आपको बहुत से फ़ायदे हैं। आपका अकाउंट इजीली ओपन हो जाता है, बिजनेस अकाउंट, करंट अकाउंट, और आप बैंक के साथ जुड़ सकते हैं। और बैंक की जो फैसिलिटीज़ हैं like net banking, cheque books और भी बहुत सारे बेनिफिट्स हैं। और कल को आप loan भी ले सकते हैं, तो उसके आपको बहुत सारे बेनिफिट्स हैं। तो प्रॉपर चैनल से अगर आप चलेंगे तो उसका आपको फ़ायदा होगा। तो फॉर्म सी फॉर्म ओ आपको आराम से मिल जाएगा, साइट पे आप रजिस्टर कर लीजिए। या अगर आपको बिल्कुल ही आप बिल्कुल जानकारी नहीं है तो आप किसी क्वालिफाइड बंदे को बोलिए, कोई भी अकाउंटेंट या कोई भी ऑनलाइन अगर कैफ़ेज़ भी होंगे तो वो भी रजिस्टर करके दे देंगे आपको। May be around 200 to 250 इसकी फ़ी होगी, तो आप इजीली फॉर्म सी फॉर्मों के लिए रजिस्टर कर सकते हैं। और दूसरा, अगर आपके पास एड्रेस प्रूफ है शॉप का, अगर कोई एड्रेस है, अगर जो शॉप खोल रहे हैं उसका कुछ एड्रेस होगा, उसका एड्रेस प्रूफ आपका जो इलेक्ट्रिसिटी का बिल हो सकता है, वो भी आप साथ में सपोर्टिंग documents दे सकते हैं। अदरवाइज़ अगर आपकी शॉप घर में है तो आप घर का इलेक्ट्रिसिटी बिल दे सकते हैं एड्रेस के साथ। तो ये तो हो गए शॉप के documents. उसके बाद आपके अपने के वाई सी documents, वो तो ऑब्वियसली आपके पास होंगे, आपका पैन कार्ड, आधार कार्ड, तो ये आपके अपने के वाई सी documents हैं। तो ये documents आपके बन जाएंगे तो आप इजीली अपने फर्म का, अपने बिजनेस का अकाउंट ओपन कर पाएंगे।
और इन केस अगर आप पार्टनरशिप फर्म बनाते हैं तो सभी पार्टनर्स का केवाईसी लगेगा उसके साथ। तो आपका फर्म रजिस्टर हो गया, अकाउंट खुल गया, तो अब आप इजीली आप बिज़नेस को रन कर सकते हैं। तो उसके लिए अगर आपको ग्रो करने के लिए पैसे की ज़रूरत है या आप ऑलरेडी कोई बिज़नेस चला रहे हैं तो उसको ग्रो करने के लिए आपको पैसे की ज़रूरत है, तो आप बैंक से अप्रोच कर सकते हैं। बहुत ही सिंपल एक लोन स्कीम लॉन्च की थी गवर्नमेंट ने, जिसको mudra loan के नाम से जाना जाता है। Mudra loan बहुत ईजी है अवेल करना, ईजिली आप बहुत सिंपल documents के साथ आप उसको ले सकते हैं। तो 10 लाख तक तक का ये लोन है, मैक्सिमम 10 लैक्स आप विदाउट सिक्योरिटी ले सकते हैं। किसी तरह की सिक्योरिटी देने की ज़रूरत नहीं है, ना आपको कुछ गिरवी रखने की ज़रूरत है, ना किसी तरह की सिक्योरिटी देने की ज़रूरत है, और ना ही इस लोन में आपसे कोई गारंटी मांगी जाएगी, क्योंकि इसमें C G T M S C cover होता है। एक तरह से आप मान लीजिए कि अगर आप लेमैन है तो मान लीजिए आपकी गारंटी कोई और ही दे रहा है, गवर्नमेंट दे रही है, उस उसके लिए बैंक आपसे कुछ नॉमिनल फ़ी चार्ज करता है और उस फ़ी के बदले में वो गारंटी आपको गारंटर अरेंज करने की ज़रूरत नहीं है, एटलीस्ट आप इस झंझट से बच जाएंगे। तो आप बहुत ईजिली ले सकते हैं। क्वांटम उसका मैक्सिमम रहेगा टेन लैक्स और टेन लैक्स का लोन है। और उसमें जो documents की रिक्वायरमेंट होगी, आपका अगर फॉर्म सी फॉर्म हो तो ऑलरेडी बन चुका है, फॉर्म रजिस्टर हो चुकी है। उसके बाद जो प्रोप्राइटर है उसका के वाई सी, के वाई सी में उसका पैन कार्ड, आधार कार्ड, ये दो दो documents हो गए हैं। उसके बाद उसके बाद क्या चाहिए आपको, वो mudra loan जो है आपको दो तरीके से दिया जाता है। एक तो आपको दिया जाता है in the form of working capital. अगर आपको वर्किंग कैपिटल या सीसी बोल सकते हैं उसको, cash credit CC, CC limit अगर आपको दी जाती है तो वो आपको अगर डे टू डे जो बिजनेस आपको रन करना है, डे टू डे ऑपरेशंस के लिए आपको सीसी लिमिट दी जाती है। जैसे कि आपको स्टॉक लेना है आज, तो आपने सीसी लिमिट को डेबिट किया, स्टॉक ले लिया, पैसे आ गए वापस डाल दिए, रिवॉल्विंग क्रेडिट की तरह चलती रहेगी। और इसमें हर साल एक रिन्यूअल करना पड़ता है सीसी लिमिट में, हर साल रिन्यूअल फीस चार्ज होती है, नॉमिनल सी फ़ी होती है, हर साल वो चार्ज होगी। पर लोन में ऐसा नहीं होता। सीसी लिमिट में हर साल एक प्रोसेसिंग फ़ी के काटने के बाद बैंक आपको आपकी सीसी रिन्यू कर देगा, वो ईयर ऑन ईयर चलती रहेगी और लेटर ऑन आप इंक्रीज भी बढ़ा भी सकते हैं उसको अगर आपकी टर्नओवर अच्छा है तो। और मैं उसको बता रहा था, अगर आप सीसी लिमिट ले रहे हैं तो मतलब दो तरीके से लोन मिलेगा, एक तो सीसी लिमिट, एक टर्म लोन है। और अगर आपको कोई मशीनरी वगैरह परचेज़ करनी है, लाइक आपके पास सर्विस स्टेशन आपका कोई, आपको कोई हैवी मशीनरी लेनी है, तो वो उस मशीनरी के लिए आप लोन ले सकते हैं। उस, उस वो आपको लोन की फॉर्म में मिलेगा, सीसी की फॉर्म में नहीं मिलेगा। वन टाइम उसी वेंडर की जिस जिससे आप मशीन खरीद रहे हैं, सीधा उसके नाम का चेक बनेगा और उसको पैसा मिल जाएगा। तो ये बहुत ईजी है, दो तरीके से दो दो फॉर्म्स में दिया जाता है।
टर्म लोन के फॉर्म में भी और वर्किंग कैपिटल के फॉर्म में भी। और टर्म लोन जो है वो आपको मैक्सिमम फाइव ईयर्स के अंडर अंडर रीपे करना होता है, तो पाँच साल का काफ़ी टाइम आपको मिल जाता है रीपे करने का। तो अदरवाइज़ अगर आप रिवॉल्विंग क्रेडिट में हैं तो ये क्रेडिट रिवॉल्व होता रहेगा। तो ये इसकी रीपेमेंट पीरियड थी। और उसके बाद इसके इंटरेस्ट रेट तो बहुत ही नॉमिनल हैं, उसके लिए आप चेक कर सकते हैं, मतलब इंटरनेट पे चेक कर सकते हैं लेटेस्ट रेट्स के लिए। अगर आपको नहीं मिलेंगे तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करना, तो आई विल शो यू. तो interest rate is not a big task, आप आराम से आपको मिल जाएगा इंटरनेट पे। उसके बाद में डॉक्यूमेंट्स की बात कर रहे थे हम, आपके केवाईसी डॉक्यूमेंट्स। अगर आप कोई मशीन परचेज कर रहे हैं तो उसका बिल, उसका बिल चाहिए होगा, इनवॉइस, प्रॉपर इनवॉइस, फर्म की रजिस्ट्रेशन हो, हो चुकी है, और तीन साल की प्रोजेक्टेड स्टेटमेंट, कुछ बैंक दो साल की भी लेते हैं, तीन साल की प्रोजेक्टेड बैलेंस शीट। और ज़रूरी नहीं है कि आपको ये बैलेंस शीट किसी सीए से बनवानी है, आप खुद भी दे सकते हैं। और अगर आप खुद बिल्कुल लेमैन है, आपको नहीं पता है, तो आप किसी से बनवा सकते हैं, किसी अकाउंटेंट से। उसके लिए वो अराउंड थाउजेंड टू फिफ्टीन हंड्रेड चार्ज करते हैं, तो उसके लिए आप कोई बड़ा इशू नहीं है, आप इजीली दे सकते हैं। तो आपको तीन साल की प्रोजेक्शन देनी होगी कि मैं आगे तीन साल में क्या सेल करूंगा। तो अगर आपका रनिंग बिजनेस है तो आप अपनी करंट ईयर की सेल दिखा सकते हैं या प्रीवियस ईयर की सेल दिखा सकते हैं और आगे आने वाले दो साल की सेल दिखा सकते हैं कि मैं कितनी सेल करूंगा और कितनी कर रहा हूं। तो यही सारे डॉक्यूमेंट्स हैं जो मेजर डॉक्यूमेंट्स हैं। इन केस अगर आप आईटीआर भरते हैं तो आईटीआर की कॉपीज़ भी दे सकते हैं साथ में। तो ये सारे डॉक्यूमेंट्स थे जो आपको mudra loan के लिए चाहिए होंगे। ईजिली फिर आप अपना काम कर सकते हैं। डॉक्यूमेंट्स के बाद गारंटी का तो मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया कि गारंटर ढूंढने में बहुत प्रॉब्लम आती थी लोगों को। बिजनेसमैन का आमतौर पे ये कहना था कि हमें गारंटर से अरेंज नहीं कर पाते हैं, तो इसीलिए शायद गवर्नमेंट ने इसको ईज़ करने के लिए C G T M S C guarantee start कर दी है, C G F M U guarantee है, मतलब अलग तरह की गारंटीज़ हैं। आपको इसमें डीप जाने की ज़रूरत नहीं है। अगर किसी को क्वेरी होगी तो I will tell you, but इसमें आपको डीप जाने की ज़रूरत नहीं है। आपको ये है कि आपको गारंटी अरेंज करने की कोई ज़रूरत नहीं है, कोई गारंटर आपको अरेंज नहीं करना है। एक नॉमिनल फ़ी आपकी काटी जाएगी अगेंस्ट गारंटी। गारंटी आपकी, आपका लोन कवर्ड रहेगा, गारंटी आपको गारंटर अरेंज करने की ज़रूरत नहीं है। दूसरा था कोलेट्रल सिक्योरिटी, या आपको किसी प्रॉपर्टी के मॉर्टगेज या कुछ देने की ज़रूरत नहीं है, ये लोन आपको आपको कोलेट्रल फ्री ईजिली मिल जाएगा। कोलेट्रल सिक्योरिटी, रीपेमेंट, गारंटी, ये सारी चीज़ें कवर हो गई हैं। उसके अलावा आपका जो स्टॉक होगा वो बैंक के पास हाइपोथिकेटेड रहेगा, एक तरह से मतलब बैंक आपके स्टॉक का मालिक रहेगा, इसलिए वो आपके स्टॉक का इंश्योरेंस भी करवाएगा। तो जितना आप स्टॉक डिक्लेयर करेंगे, लगा लीजिए अगर आपकी सीसी है फॉर इंस्टेंस एक लाख की, सेवेंटी फाइव थाउजेंड की, तो एक लाख का स्टॉक आपको शो करना होगा मिनिमम, उसमें ट्वेंटी फाइव परसेंट मार्जिन काट के, तो आप ट्वेंटी फाइव परसेंट मार्जिन काट के सेवेंटी फाइव थाउजेंड आपका सीसी लिमिट हो गया। उसके बाद में आपका स्टॉक जो होगा वो इंश्योर्ड होगा, उसका इंश्योरेंस मैंडेटरीली आपको करवाना पड़ेगा अगर आपको loan में रहना है तो, क्योंकि ये बैंक का स्टॉक है, बैंक उसको इंश्योर करेगा, तो स्टॉक, स्टॉक के लिए इंश्योरेंस जो होगा फायर थेफ्ट इंश्योरेंस, वो बैंक आपको इंसिस्ट करेगा करवाने के लिए, तो वो करवाना आपके लिए बेनिफिशियल भी है नहीं। तो ये सारी चीज़ें शायद मैंने कवर कर चुका हूँ मोस्टली। अगर इन केस कुछ छूट गया है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, तो मैं आपको वो भी सारा डिटेल में समझाने की कोशिश करूँगा। तो आई होप मैंने काफ़ी सारी चीज़ें क्लियर कर दी हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, और ऐसे और भी बहुत सारे वीडियोस के लिए जुड़े रहें हमारे साथ। Thank you for watching, bye bye.